वेलकम तो दे पैशन प्रोड़िजी चेप्टर फॉर डिसीजन कैसे लिए वो मुमेंटे टेंड करना है, होप और फीर से बैटल करनी है और ट्रिक पेचाननी है कि बैक एंड मैथर्ड और प्रिपरेशन रिक्वार्ड है फॉर्थ है अग्सपेरिमेंट और इक्सपेरिमेंट क्यों रिक्वार्ड है पासदफ होता है कि हम सालों तक प्रिपरेशन करते रहते हैं और हम कोई भी एक्सपेरिमेंट करते लिए लेकिन जो रियल गेम चेंजर्स हैं या जिन्हों ने अपने लाइफ में कुछ बढ़ा कि अनुन ने गाय बगायें चैहिए वह एक महीन बाद जो महीन बाद अपनी प्रिपरेशन टेस्ट करने के लिए को इन एक्सपेरिमेंट रन किया ताकि उनको मुलूम पर एडिया और भी इमको जो इनको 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 इस प्रपरेशन सही ट्रैक पर है कि निए इस वली एपि यह एक दूर का रहा था। फॉर्थ मंथ मुझे एक भूख मिली और मैं भूख रीड का रहा था। रुक मे लिखा हुआ था कि एक भूखा भाता कह्मेश में लेना चाहिए। क्या मुझा डर भी था कि मुझा प्रिपेज नहीं हूं मुझे और प्रिपेर प्रिपैर होने की जबूधित है मेरे पस अभी परसॉनालिटी नहीं है मेरे पस अभी बैकराउंट पर oming मेरे तक गएक्सप्रिंट है टी जमिरेकर करती किया कि मुझे ऐख Això कुछ लूइन वहाँ पर अपने टीचर से मिला और मैंने का कि मुझे एक छोटा सा पंतालीस मिनिट का मोटिवेशनल सेमिनार रन करने की जाज़त दीजे वहाँ पर टीचर के मांड में था कि यह बहुत इन इक्सपीरियंस एटसरा लेकिन अन्होंने मेरे इस इनिशियेटिव को बहुत प्रेशेट किया और मुझे उनने वह उनने बोका दिया और अलम्दोलिल्ला वो 45 मिनिट में इस्टूडिट्स ने बहुत अप्रीशेट किया और जो बोसरी गलतियां थी उसमें, जो के मुझे उस दिन एक्सपेरिमेंट में मालूम पड़ी, प्रिपरेशन में वो गलतियां नहीं आ लिए आ लिए सामने, आपको सामने आना पड़ता है और जो आप स्टेज पर खड़े हो के यह ही स्टेक्स में परफॉर्म का रहते हैं किसी ने नेगेटिव फीड़ेक नहीं दी लेकिन वहां स्टेज पर खड़े खड़े मेरे मैंड में ही खुद तीन चार पॉइंट ऐसे हैं जो मुझे लगा नेगेटिव हैं मुझे उन पर वर्क आउट करना चाहिए, आई गो बैक और वर्क अगेन उन दोस पर्टिकुलर और नमबर टू आपको क्या सीखने के जरूरत है अच्छी था यही कि जब आप वेबसेट बनाते हैं या मैं बना रहा था तो मैंड में एक चीज ही कि यार यह तुम्हें बना रहा हूं हमें इससे कुछ अर्ण भी तो हो कुछ पॉक्ट मैंनी भी बने कि यार हम कुछ स्ट कि यार इस पर एड़ कैसे लागा है इस पर एड़िजमेंट कैसे प्लेस की जाए वह भी देखना था वह मैं रिसरच के उसे पड़ा चला कि यार एड़संस है एक चीज उसके थारू जो है आपका आता है फिर वह एक ताइम था कि मैंने उसके लिए अपलाय किया लकिन वह यह उसको प्रूब भी देते हैं अप्रूबल करते हैं कि मुझे बस हमेशा होता है कि यार शायद पकस्तान वहर चीज में पीछे ही है खासकर इस चीज में कि वो पद नहीं इसको सब करेंगे कि नहीं करेंगे लेकिन अन्हुंद लेला जब मैंने उस वेबसाइट के लिए अप्लाइए किया ना तो वह अप्रूब हो गया और मुझे एक लैटर आयागा तो इतनी इंज्वाइमेंट और फुशी का वो लैटर अ मनला जो था वो मेरे लिए ठाखर के ए अर्निंग तो आपके अश्टम में जा रहively है एक बाहर के मुल्क में अब तक कैसे पोंचेगी उन्हां बैंक से तो यह था कि अश्तियों यह था कि मैंने अपने नाम पर नहीं हो था वह जो अकॉट हो उप की नाम भी मेंने अबू क भी शोर होई, उसक़ उनाने चेक भेज़ा. जब चेक आया तो वह अबू के नाम पे था, लेकिन प्सक्सक्डीम्ट था. मिस्टेक थी मिस्टेक थी, वह एक तर चिरह से ऐखस्पेरिमेंट ही था, तो मुझे था कि शायद अबू के अबू के अगाउंट है तो उसमें आ जाएगे यही सोच थी क्योंकि फर्स टाइम था वह रहा यह के वह हो गया कैश हो गया तो वह इंज्वाइमेंट थी यार के यार आखिर यह फर्स टाइम मोमेंट है कि यार मैंने उससे कुछ किया और अब हार चीज यह तरीका है इसको ऐसे फॉलो करने इस इस वीडियो में यंग्स्टर्स जो देख रहे हैं उनके लिए जो दो लेसंस है वो यह है नमबर वन कॉमर्स का स्टूडेंट है और उसको बेसी कि उससे एक मिस्टेक होगी सिंपल सी के तो देखें कि आप जो पाड करें लेसनल हो ड़ सा खर Adapt lire लेकर लेसनार है और आपको अभी इसले है उस परिप्राइसन को सामने रखते हुए जैनिकेटी लोग आपको मोका देंगे आप जाकर दूसे बात करें और तो कैंडली कमेंट करें और बताएं कि आपकी लाइफ में कौन सा एक्सपेरिमेंट ऐसा रहा था जिसने आपको इंडिकेशन दिये कि आप सही पात पे हैं और सेक्डंडली आपने उसे क्या सीखा थैंकियो फर वाचिंग दे पैशन प्राड़ जी कीपन वाचिंग